अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? आज की वीडियो में आपके साथ बहुत ही important tips and tricks share करेंगे। तो पहली जो मेरी ट्रिक है वो केले के छिलकों को लेके है। हम जब बनाना यूज़ कर लेते हैं तो इसके छिलके आमतौर पर फेंक देते हैं, लेकिन ये हमारे लिए बहुत ही यूज़फुल हो सकते हैं। यहाँ पे भी मैं एक ऐसी ही ट्रिक अपनी अपने पाँव पे अप्लाई करने जा रही हूँ। ये देखिए, बनाना को छील लेना है और नीचे से इस तरह से हम इसको छीलेंगे कि ये नीचे वाला हिस्सा जो है वो जुड़ा ही रहे, बिल्कुल ये इसके छिलके अलग-अलग ना हो। बनाना हम निकाल देंगे इसके अंदर से और फिर हम इसको अपने फीट के लिए यूज़ करेंगे। फीट के लिए किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अक्सर हमारे पाँव की एड़ियाँ जो हैं वो फट जाती हैं, पाँव नीचे से सख्त हो जाते हैं और कट लग जाते हैं उसके अंदर एड़ियाँ फटने की वजह से, या डेड स्किन हो जाती है। उंगलियों के इर्द गिर्द भी कुछ स्किन जूता वगैरह लगने से या हार्ड हो जाती है इस तरह इस जगह पे, तो उसको स्मूथ करने के लिए और फटी हुई एड़ियों के लिए ये केले के छिलके जो हैं वो बहुत ही यूज़फुल हैं। इस तरह से एक केले को मैंने छीला है और इस तरह हम इसको अपनी एड़ी के ऊपर रखेंगे। ये देखिए, अगर आप सारे पाँव पे इसको यूज़ करना चाहें तो एक केले के और छिलके ले लें और ऊपर आप कोई भी अपनी पुरानी सॉक्स लेके इस तरह से आप इसको चढ़ा लेंगे। इसके अंदर ये सारे छिलके हम एडजस्ट कर देंगे और इसको आपने आधा घंटे के लिए इसी तरह से अपने पाँव को रखना है। आप चाहें तो चल फिर भी सकते हैं। ये जब छिलके मैश होंगे और इसके अंदर से जो भी सब्सटेंसेस निकलेंगे वो आपकी फटी हुई एड़ियों को बिल्कुल साफ़ सुथरा कर देंगे, सही कर देंगे और जो हार्ड स्किन है वो भी सॉफ्ट हो जाएगी और जो हार्ड है वो रिमूव भी हो जाएगी और नीचे से बिल्कुल नई और साफ़ सुथरी स्किन ही निकल आएगी। ये ट्रिक आप एक वीक यूज़ करेंगे तो आपको अपने पाँव में एक वाज़ेह चेंज नज़र आएगा। जो हील्स पेन होना स्टार्ट हो जाती हैं, फट जाती हैं, उन सब के लिए ये बहुत ही यूज़फुल है। देखिए, नो कॉस्ट रेमेडी है, आप इसे यूज़ करके ज़रूर देखें और रिज़ल्ट भी मेरे साथ शेयर कीजिएगा कि इससे आपको कितना बेनिफिट हुआ। ये देखिए, इसी तरह से आप अपने दोनों पाँव पे ये कर सकते हैं। आप जब दोपहर को लेटें तो उस वक्त ये इस तरह से अपने पाँव के ऊपर एडजस्ट करके तो आप एक या दो घंटे के लिए रेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद इसको रिमूव कर दें और पाँव को नॉर्मल टेम्परेचर के पानी के साथ वॉश कर लें। बहुत ही अमेजिंग रिज़ल्ट आता है। तो अगली ट्रिक की तरफ चलते हैं। ये अक्सर हमारे पैन और हंडिया वगैरह नीचे से जल जाते हैं, जिनको हमें स्क्रब करना पड़ता है। ये देखिए, यहाँ पे इस पैन में भी चाय जल गई है और ये काफ़ी ज़्यादा मोटी तह है इसके अंदर। तो पहले तो हम पानी डाल के इस तरह से इसको छोड़ देंगे। पानी डाल के मैंने आधे घंटे के लिए छोड़ दिया था, तो काफ़ी सारा पार्ट्स तो इसके वैसे ही सॉफ्ट होके उतर गए थे, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ हिस्सा इसका जला हुआ साथ लग जाता है, जो कि हमें स्क्रबर से ही स्क्रब करना पड़ता है। अब अगर इसको स्टील के स्क्रबर से स्क्रब करेंगे तो ये इस पैन पे निशान पड़ जाएंगे जो कि अच्छे नहीं लगते और पैन जो है वो पुरानी सी लुक देना शुरू कर देता है।
ये जितना इजीली रिमूव हो सकता था उतना मैंने कर दिया है। अब इसके बाद बहुत ही जो इजी सा ट्रिक है कि आप इसको स्क्रब कैसे करें, उसके लिए हम शुगर यूज़ करेंगे। चीनी दानेदार होती है और काफ़ी सख्त भी होती है, तो ऐसे में आप इसके ऊपर ये वाला स्क्रबर यूज़ करते हुए वन टेबलस्पून शुगर इसके अंदर ऐड करें और इसको हल्के हल्के हाथों से स्क्रब कर लें। ये आहिस्ता आहिस्ता इसको जब हम प्रेस करेंगे और थोड़ा सा प्रेशर से दबाएंगे तो ये सारे का सारा हिस्सा जो है, जो साथ चिपका हुआ है वो रिमूव हो जाएगा। काफ़ी देर चूँकि हमने इसको पानी को में भिगो के भी रखा है, आधे घंटे के लिए छोड़ दिया था, तो कुछ हद तक तो ये सॉफ्ट हो गया है और बाकी का जो हार्ड पार्ट है वो इस शुगर के साथ स्क्रब हो जाएगा। ये देखिए, ये हल्के हल्के हाथों से ही करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा ज़ोर से नहीं करना पड़ेगा। इस तरह से जहाँ जहाँ भी जला हुआ है ये देखिए खुद ही उतरता जा रहा है और इसको बाद में मैंने सिंपल सोप के साथ वॉश कर लिया है। बहुत ज़्यादा स्क्रब नहीं करना पड़ा और स्क्रैचेस भी नहीं पड़े और हमारा पैन जो है वो बिल्कुल नए जैसा साफ़ हो गया है। अच्छा, एक और ट्रिक आपके साथ शेयर करते हैं कि अगर पैन बहुत ही ज़्यादा जल गया हो और आप इसको स्क्रब भी ना करना चाहें तो आप ये फैब्रिक सॉफ्टनर यूज़ कर सकते हैं। इसका जितना ये पैन था इस पैन में पानी आप डाल के तो ये इसका आधे से ज़्यादा कैप जो है उस पानी में डाल दें और इसको चार से पाँच मिनट बॉयल करें। उसके बाद ये ख़ुद ब खुद जेली बन के ये उतर जाएगा, जितना कुछ भी इसके अंदर जला होगा, और आपको स्क्रब भी नहीं करना पड़ेगा। नेक्स्ट टिप जो है वो लहसुन को लेके है। जब हम लहसुन को इस तरह से अलग करते हैं तो ये डंडियाँ और ये जो जड़ों वाला हिस्सा होता है ये हम इसी तरह से फेंक देते हैं, लेकिन ये भी हमारे लिए बहुत यूज़फुल हो सकता है। ये देखिए, इसको मैंने अलग कर लिया है। जब हम अपनी दालें वगैरह स्टोर करते हैं, एक महीने के लिए लेके आते हैं, दो महीने के लिए लेके आते हैं, तो कई दफ़ा वो बच जाती हैं और ज़्यादा देर चलती रहती हैं, तो इनको कीड़ा लग जाता है। तो अगर हम इसको कीड़े से बचाना चाहते हों तो इसके अंदर ये इस तरह से ये जो डंडियाँ हैं और जड़ें हैं ये दो से तीन इतने पॉट के अंदर आप डाल के तो इसको एयर टाइट कर दें तो कोई कीड़ा इसके अंदर नहीं लगेगा। इसके अंदर लहसुन की स्ट्रॉन्ग जो होती है एसेंस होता है, इसकी खुशबू कह लें, खुशबू होती है और जिसकी वजह से कीड़ा वगैरह इसके पास नहीं आएगा। इस तरह से आप इसको तीन से चार महीने तक इजीली यूज़ कर सकते हैं, इसको कोई कीड़ा नहीं लगेगा। तो अगली ट्रिक जो है वो अपने घर को डिसइनफेक्ट करने से रिलेटेड है। अब आजकल चूँकि हम लोग जरासीम से बहुत ज़्यादा अवॉइड कर रहे हैं, डिजीज़ इस तरह की आ गई हैं कि हमें अपने हाथ, पाँव और जिन जिन चीज़ों को हम छूते हैं उनको साफ़ सुथरा रखने की ज़रूरत होती है। तो इसके लिए ये एक बॉट स्प्रे बॉटल में मैंने एक कप पानी ऐड किया है और साथ में ये डेटॉल यूज़ कर रही हूँ मैं। ये डेटॉल आमतौर पर हर घर में होता है। ये इसका जस्ट मैंने एक कैप लिया है एक कप पानी के लिए। ये देखिए, अब ये भी हम इस पानी में डाल देंगे।
और ये हमारी स्प्रे तैयार हो गई है, जिससे हम अपने घर को जरासीम से फ्री कर सकते हैं। इसको बंद करके तो हम अच्छी तरह से इसको हिला लेंगे। ये डेटॉल की खासी स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है और जरासीम किलर के तौर पर यहाँ पे हम इसको यूज़ कर रहे हैं। अब साथ में हम इस तरह का कोई फैब्रिक सॉफ्टनर फैब्रिक ले सकते हैं जो कि नरम हो और आसानी से चीज़ों को साफ़ कर दे। छोटा सा टावल यूज़ कर सकते हैं, पुरानी जर्सी वगैरह यूज़ कर सकते हैं। इसको गीला करके आप अपने स्विच बोर्ड भी साफ़ कर सकते हैं। इन पे डायरेक्ट हम प्रेशर नहीं डालेंगे, करंट लगने का ख़तरा है तो इसलिए गीले कपड़े से कर लिया है। दरवाज़ों के हैंडल वगैरह, नोब्स इसी तरह से क्लीन कर सकते हैं। वीक में अगर एक दफ़ा से डिसइनफेक्ट कर लिया जाए तो ये हमारे लिए बहुत ही सेफ़ रहता है। अंदर से, बाहर से, हर तरफ से हमने इसको जरासीम फ्री कर लिया है। ये देखिए, अब बच्चे इनको जिस तरह से मर्ज़ी टच करते रहें, हाथ लगाएं, आप अपने घर के रिमोट को, स्विच बोर्ड्स को, हैंडल्स को, दरवाज़ों के हैंडल, अपनी कबर्ड्स के हैंडल्स, इन सब को इस तरह से वीक में एक दफ़ा कर लें साफ़, तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। उम्मीद है आज की ट्रिक्स पसंद आई हो।